हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Welcome to my channel Ninni Ki Prerna. दोस्तों, आज हम बहुत ही प्यारी सी कहानी आपके पास लेकर आए हैं पंचतंत्र से। खरगोश, गौरैया और बिल्ली की कहानी। चलिए सुनते हैं। एक गौरैया ने एक पेड़ पर खाली छेद में अपना घर बनाया। एक दिन वह भोजन की तलाश में निकली और फिर कई दिन तक नहीं लौटी। इसी बीच एक खरगोश वहाँ आया और उसका घर खाली देखकर उसमें रहने लगा। काफ़ी दिनों बाद गौरैया लौटी। उसने देखा कि उसके घर में तो खरगोश रह रहा है। उसने खरगोश से कहा, मेरा घर खाली कर दो, यह घर मेरा है। खरगोश ने उसका घर खाली करने से मना कर दिया। दोनों आपस में लड़ने लगे। लड़ाई इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि दोनों ने फैसला किया कि कहीं किसी तीसरे से हम ये फैसला करवाते हैं। इसी बीच एक दुष्ट बिल्ली को उनके झगड़े के बारे में पता चल गया। वह उन दोनों के पास आ गई और दोनों ने उन्हें अपने झगड़े के बारे में बताया। बिल्ली बड़ी मीठी आवाज़ में बोली, मैं बहुत बूढ़ी हो गई हूँ और ठीक से सुनाई भी नहीं देता, पास आकर अपनी बात समझाइए। जब बेचारी गौरैया और खरगोश उसके पास आ गए तो बिल्ली ने झपट कर दोनों को दबोच लिया और उन्हें मार कर खा गई। है ना बहुत शिक्षाप्रद कहानी। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें आपस में लड़ाई नहीं करनी चाहिए। अगर हम आपस में लड़ेंगे तो हमारी शक्ति कम हो जाएगी और इसका लाभ कोई तीसरा ले जाएगा। दोस्तों, एकता में ही शक्ति है। हमें एक होके रहना चाहिए, नहीं तो शत्रु इसका फ़ायदा उठाएँगे। जैसे गौरैया और खरगोश दोनों लड़ रहे थे, उन दोनों ने आपसी सुलह से अपने झगड़े का निराकरण नहीं किया तो बिल्ली ने इसका फ़ायदा उठाया। खरगोश और गौरैया दोनों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। तो दोस्तों, हमें आपस में नहीं लड़ना है और आपस में अगर कोई भी मामला आता है तो हमें मिलकर सुलझा लेना चाहिए, लड़ना नहीं चाहिए। हाँ दोस्तों, अगर ये कहानी अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। अगर मेरे चैनल को आप पहली बार देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मैं बहुत अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी शिक्षाप्रद कहानियाँ आपके पास लेकर आती रहूँगी। Thank you.